केरजिवाल की गिरफतारी पर हाइकोट में कुछ देर में फिर से सुनवाई होगी केरजिवाल ने हाइकोट में गिरफतारी को चनौती दी थी CM केरजिवाल 30 मार्च को हाई कोट में यहाचिकादार की थी जिसमें उन्होंने तत्काल सुनवाई की अपील की थी लेकिन इसकी इजासत नहीं दिकली अर्विन केरजिवाल को ED ने 21 मार्च को गिरफतार किया था अगले ही दिन 22 मार्च को दिली की राउजेवल्यू पोर्ट ने उन्हें 28 मार्च तक ED की हिरासत में भेश दिया था तो केरजिवाल की गरफतारी पर हाई कोट में अपसे कुछ देर में एक बार फिर से सुनवाई होगी अभी सुनवाई तरी है हमने देखा कि इसे पहले केज़िवाल की तरफ से अभिशेक मनू सिंधी पेश हुए और यहाँ पर केज़िवाल ने अपनी गिरफतारी को गैर कानूनी बताया है ED की रिमांट को चुनौती दी है वो 28 मार्श तक ED की रिमांट पर है और हमने देखा कि लकतार केज़िवाल की समर्थक आमादमी पार्टी ये कहती आई है कि एक नेता को पूरा अधिकार है कि वो चुनाव में हिस्सा ले हमारे साथ विकरांत इस वक्त लाइब मौजूद है विकरांत क्या हाई कोट में सुनवाई शुरू हुई थी कुछ देर बाद फिर से सुनवाई शुरू होगी अभी तक क्या हुआ सुनवाई के समय देखिए अर्विन केज़िवाल की तरफ से याचिका उनकी ग्रफसारी के ठीक बात दाखिल की गई थी इस पर अर्जन्ट हेरिंग की मांग की गई थी हालंकि अर्जन्ट हेरिंग नहीं हुई थी आज होली की शुट्यों के बाद जब कोट खुला तो इस मामले की सुनवाई हुई सुबह साड़े दस बजे जस्टिस स्वर्न कांता शर्मा की कोट में इस मामले की सुनवाई हुई अर्विंद केजरिवाल की तरफ से बरिष्ट वकील विशेक मनू सिंग्वी पेश हुए उन्होंने कहा कि इस मामले को तुरंट सुना जाना चाहिए और उन्होंने याचिका के साथ-साथ जो मुख्य याचिका उसके साथ-साथ अंतरिम रहत की भी मांग की है जिसमें रिमांड को चैलेंज किया गया है और उन्होंने कहा कि रिमांड की अवधी कल खतम होने जा रही है इसलिए वो चाहते हैं कि आज ही इस मामले को सुना जाए वहीं एडी की तरफ से एडिशनल सुलिटर जनरल स्वी राजु पेश हुए उन्होंने कहा कि हम मुखे याचिका में जवाब दाखिल करने के लिए कम से कम तीन हफ़ते का समय चाहते हैं क्योंकि ये लंबी याचिका है और उसके साथ-साथ जो इंटरिम प्रेयर है उसके लिए हमें एक रिजनेबल समय दिया जाए लेकिन कुछ समय दिया जाए जब सप्लिमेंटरी लिस्ट के सारे मैटर खतम हो जाएंगे उसके बाद इस मामले को दोबारा सुना जाएगा बिलकुल तो विकरांथ हमें दोपहर तक का इंतजार करना होगा लेकिन लकतार आमादमी पार्टी ये कहती आई है खासकर हम केर्जिवाल के वकील अभिशेक मनु सिंगी की बात करें तो वो कह रहे हैं कि एक नेता को अधिकार है चुनाव में हिस्सा लेने का और अगर E.D. ये कह रही है कि उनके पास पूरे सबूत हैं तो फिर गिरफतार क्यों किया गया है पुष्टाच क्यों करना चाहती है E.D. इस पर क्या दलीले यहाँ पर E.D. की द्वारा रखी गई है दिखिए रिमांड को उन्होंने चैलेंज किया बेसिकली उन्होंने अपनी ग्रफतारी को अनकोंस्टिटूशनल गयर कानूनी बताया और ये कहा है कि जो नोटिस उन्हें भीज़े गये थे उसमें किसी में भी उनका नाम बतोर एक्यूज नहीं रखा गया था ग्रफतारी से पहले कभी उनका नाम एक्यूज के तोर पर नहीं लिया गया था अचानक से उन्हें ग्रफतार कर लिया गया और उसके बाद उनके उनको रिमांड पर भी ले लिया गया उन्होंने अपनी ग्रफतारी को भी चैलेंज किया है और रिमांड को भी चैलेंज किय इस समय News 18 इंडिया के दर्शकों को मैं एकोट जानकारी दूँ कि आध दोपहर में साड़े बारा बज़े आपके लीगल सेल ने दिल्ली की तमाम निशली अदालतों में प्रोटेस्ट की भी कॉल किये वो मामला भी आज हाई कोट में पहुचा था चीफ जस्टिस की कोट में और एक्टिंग चीफ जस्टिस ने उस मामले में ये कहा है कि अगर अदालत में आने जाने में किसी को कोई दिक्कत हुई तो वो इस मामले को देखेंगे इस मामले में कड़ी कारवाई की जाएगी अगर किसी भी व्यक्ति को दिक्कत हुई अर्विन केजरिवाल की याचिका का जो मुद्दा है वो अपसे कुछ देर बाद यह उम्मीद की जानी चाहिए कि लंच के करीब या लंच से पहले दोबारा से आ सकता है क्योंकि अभी कोट सप्लीमेंटरी मेटर सुन रही है और उसके बाद कोट में अर्विन केजरिवाल की सीटों के नाम पर अंतिम फैसला आज की बैठक में हो सब्सक्राइब यह सूत्रों के हवारे से बड़ी ख़बर है इसके अलावा कॉंग्रेस और अंगाबाद सीट निखिल कुमार के लिए और पूनिया सीट पप्पो यादव के लिए मांग रही है इन सीटों पर अब तक त जस्वी ने अपनी सहमती रही दी है आज की बैठक में सीटों पर स्थिती साफ होगी इसके अलावा कॉंग्रेस के बधायक अजीत शर्मा अपनी अभीनेतरी बेटी नेहा शर्मा के लिए भागलपूर सीट मांग रही है इस पर आरजेडी विचार कर सकती है कॉंग्रेस ब कराकार्ट की सीट छोड़ने को तयार नहीं है मीरा कुमार अपने बेटे के लिए काराकार्ट सीट चाहती है लेकिन लालू इसके लिए तयार नहीं है अब देखिए कई सीटे ऐसी है जिस पर पेज फसा हुआ है हाला कि तेजस्वी यादव कह रहे हैं सब ठीक है लेफ्ट कॉंग्रेस और आर्जेडी मिलकर चुनाव लड़ेंगे लेकिन कैसे जो पेज फसा हुआ है उस पर स्थिती अभी तक साफ नहीं हो वाई है आईए अब आपको बताते हैं कि वो कौन सी सीटे हैं जिन पर आर्जेडी कॉंग्रेस का पेज फसा हुआ है और उनके बीच ठन गई है सबसे पहले हम बात करेंगे और अंगबाद सीट की जहां पर आर्जेडी अभे कुश्वाहा को उतारना चाहती है अब ये देखिए कि आर्जेडी अभे कुश्वाहा को यहाँ पर उतारना चाहती है लेकिन कॉंग्रेस निखिल कुमार के लिए ये सीट मांग रही है अब दूसरी सीट आती है पूनिया के लिए जहां पर बीमा भारती इसके लिए यहां पर पूनिया सीट पर मांग रही है लेकिन यहां से आरजडी बीमा भारती को उतारना चाहती है बेगुसराय से कॉंग्रेस कनिया कुमार को उतारना चाहती है लेकिन पिछली बार कनिया को देना चाहते हैं कटिहार सीट पर कॉंग्रेस तारिक अन्वर को उतारना चाहती है वहीं आरजेडी कटिहार सीट पर सीप्याई-म को देना चाहती है चंडर मोहन हमारे स्थेहोगी लाइव मधूद है चंडर मोहन हम सीटे एक एक करके बता रहेते इस पर पेज़ फसा है कि लालू यादो बीना उनसे पूछे हुए बीना सीटों के बटवारे का इस तरह से अपने उमिद्वारों का आलान कैसे कर सकते हैं अब एक उस वहाँ को औरंगाबाद से लालू यादो ने उतार दिया है उनको सिंबल दे दिया है जबकि कॉंग्रेस निखिल कुमार को वहां से चुनाओ लड़ना चाहती थी CPI के खाते में चला गया है बेगू सराय जहां से कॉंग्रेस अपना उमिद्वार को नहीं कुमार को बनाना चाहती थी और उसी तरीके से पूर्णिया में पपू यादो अपने पार्टी का बिला इश्मिये कर लिये थे क्योंकि वहा लालु यादो साफ पर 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 यह कहा रही है कि यह लेफ्ट के खाते में जाएगा जबकि कॉंग्रेस वहां से तारीक अंवर को अपना उमिद्वार बनाना चाहती है तो इनी सभी सीटों को लेकर लगातार थी स्तान जारी है और अब तक यह भी नहीं हो पाया है कि कौन कि इतने सीटों पर पिहार में चुना उलड़ेगा को अंग्रेस साफ पर पर यह कह रही है कि 9 सीटों से कम उनको मंजूर नहीं है जबकि लालु यादव यह कह रहे हैं कि 6 सीट से ज्यादा वो नहीं दे सकते हैं और जो मुक्षे सीटे जिसको लेकर सुरू से पेज पसा इतनी देरी क्यों हो रही है चार सीटे हैं जिस पर अभी पेज फसा हुआ है अपने अपने यहां पर महत्वकांशा है सभी दलों की तो क्या कुछ और ऑप्शन्स बचते हैं या फिर यह सुल्जा लिया जाएगा ऐसा माना जाए इतनी देरी क्यों के तरफ से यह जरूर कहा जा रहा है कि पटना में जब लालू यादा और तेजस्वी यादा पहुंचेंगे जो दिल्ले में आप तक माउजूद हैं और आज कॉंग्रेस के वरिश नेता केसी वेनू गोक्ताल के घर पर एक मिटिंग मी होनी है झाल है